Good morning students, so today we will learn about the animals that yield wool, ऐसे अनिमल जो वुल देते हैं Several breeds of ships are found in different part of the country, अब ships है तो उनकी breeds भी होंगी, तो वो हमें अलग-अलग country में दिखाई देते हैं However, fleas of ship is not the only source of wool, ऐसा ज़री नहीं है कि हमें वुल चाहिए तो वो हमें सिर्फ और से ship से मिलेगा कोई और animals भी हैं जो हमें वुल दे सकते हैं Though wool commonly available in the market, फिर भी वुल हमें mainly market से मिल जाता है, तो वो कौन सा वुल होता है, mainly ship का वुल होता है यानि ship का वुल हमें commonly मिल जाता है, लेकिन जो याक वुल है, वो common कहां पर है, तिबेत और लदाक में, तिबेत और लदाक में हमें mostly याक उसका वुल मिलेगा मोहेर वो is obtained from Angora Goats, जो मोहेर नाम का वुल है, वो हमें Angora Goats से मिलता है, और वो हमें कहां मिलते हैं, in the highly regions, such as Jammu and Kashmir highly region में मिलेंगे, जैसे कि Jammu और Kashmir है, तो wool is obtained from goat hair, the under fur of Kashmiri goat is soft, it is woven into fine shawl, called Pashmina shawl wool जो हमें goat hair से मिलता है, यानि goat के hair से मिलता है, वो under fur, यानि Kashmiri goat से लिया जाता है, Kashmiri goat का जो wool है, वो बहुत ज़्यादा soft होता है, और उसे फिर shawl बनाए जाते हैं, वो shawl का नाम क्या है, Pashmina shawl The fur on the body of camel is also used as wool, camel की body में जो fur होते हैं, वो भी as a wool की थरह use किया जाता है, जैसे कि Lallama and Alpaca, यह mostly हमें कहां मिलेंगे, South America में, जो wool produce करते हैं Activity 3.2, इसमें हमें क्या करना है, ऐसे animals जब wool produce करते हैं, उनके हमें pictures collect करने हैं, और हमारी book में उसे paste करना है, तो आपको भी activity करनी है, जो भी आपके आसपास आपको, या क्या फिर goat, camel, alpaca, इन सब के अगर photo मिलते हैं, तो आप paste कर दो, otherwise आप उसे draw कर देना notebook में, और उनके name लिख लेना, और उन्हें क्या बोला जाता है हमारी इंडिया की local languages में, तो वो भी आप, अगर लिखना हो, तो लिख सकते हो, otherwise कोई जरुरत नहीं है, तो आपको बस इतना करना है, कि जितने भी आपको pictures मिलते हैं, if किसी भी animal के जो wool produce करते हैं, तो उन्हें paste कर दो, otherwise उन्ह drawing कर देना, उसकी drawing बना सकते हो, it is not necessary कि आपको pictures ही मिलेंगे, आप draw कर देना होने, So, there are some pictures given in your textbook, like, याक है, ललामा, ललामा और एलपे का हमें कहां पर मिलते हैं, साउथ अमेरिका में, कैमल है, अंगोरा गोट, गोट, तो इन सब से हमें wool yield होता है, तो इसी इनिमल्स की picture आप draw कर देना, Activity 3.3 में आपको क्या करना है, तो एक outline map बनाना है, इंडिया का outline map, या फिर world का, और उसमें बताना है कि हमें कौन से आनिमल्स कहां पर दिखाई देते हैं, बस इतना हमें Activity 3.3 में करना है, It is not mandatory to procure this activity on your notebook, नोटबुक में ये Activity करने की कोई जरुरत नहीं है, बस आपके समझ के लिए है, आप कहीं पर सर्च मार के भी देख सकते हो कि कौन से जगह पे हमें कौन से आनिमल्स मिलते हैं, तो वैसे तो हम वो आगे पढ़ेंगे